नमस्कार, राजस्थान सरकार की ओर से 2004 के पश्चात नियुक्त एनपीएस कर्मचारियों के लिए 2021 में GPF 2004 के अंतर्गत ओपीएस लागू होने के पश्चात उनकी कटौती एनपीएस को रोककर GPF 2004 के नाम से की जाने लगी है। उसके पश्चात उसमें कुछ बदलाव किए गए और 2021 में एक नया अधिनियम लाया गया, जिसके माध्यम से जो 2004 के बाद नियुक्त है उन्हें जीपीएफ का फ़ायदा किस प्रकार से मिलेगा, समय समय पर सरकार उन्हें कितना ब्याज देगी और इसके साथ साथ कुछ नियम बनाए गए। उस नियमों में भी एक नियम ये था कि अगर इन नियमों में भी सरकार, राज्य सरकार के कर्मचारियों और पेंशनर्स को लाभ देने के लिए या अतिरिक्त लाभ पहुँचाने के लिए उसमें किसी भी प्रकार का संशोधन कर सकती है। उसी को मद्देनज़र रखते हुए राज्य सरकार ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है, जिसके माध्यम से राज्य सरकार के वे जीपीएफ कर्मचारी जो 2004 के बाद नियुक्त हैं, यानी कि जो पहले एनपीएस कर्मचारी थे और एनपीएस के बाद में राजस्थान में 2021 के बाद ओपीएस लागू होने के पश्चात जो व्यवस्थाएँ दी गई है, उसमें कुछ महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं, जिसके माध्यम से ओपीएस जो जीपीएफ के माध्यम से अपनी कटौती करवाते हैं, उसमें उनको लाभ मिल सकेगा। तो क्या है वो बदलाव, इस वीडियो में हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है आदेश राजस्थान सरकार वित्त विभाग नियम अनुभाग का 25 अगस्त 2023 का महत्वपूर्ण आदेश है, जिसका विषय है राजस्थान राज्य कर्मचारी सामान्य प्रावधायी निधि नियम 2021 में खाता धारक को सेवानिवृत्ति पश्चात जीपीएफ खाता चालू रखने का विकल्प दिए जाने के संबंध में, यानी कि जो कर्मचारी वर्तमान में GPF 2004 के अंतर्गत आते हैं और प्राविधायी नियम 2021 के अंतर्गत अपने GPF 2004 में कटौती करवा रहे हैं और वो अपनी सेवानिवृत्ति के पश्चात भी अगर जीपीएफ का खाता चालू रखना चाहते हैं अपनी पेंशन अंशदान के रूप में, तो भी उन्हें विकल्प दिया जा रहा है, यानी कि क्योंकि जीपीएफ के माध्यम से सरकार अतिरिक्त ब्याज देती है। अब उसके बाद में देखें तो राजस्थान राज्य कर्मचारी प्राविधायी नियम 2021 के नियम चार में वर्णित यह प्रावधान है कि राज्य सरकार द्वारा सक्षम आदेशों से इस नियमों के नियम चार एक में वर्णित खाता धारकों के अतिरिक्त अन्य कार्मिकों और पेंशनर्स को सम्मिलित किया जा सकता है। इसके संबंध में राज्य सरकार ने कुछ निर्णय लिए हैं, जिसमें से सबसे पहला नियम है खाता धारक को सेवानिवृत्त पश्चात भी जीपीएफ खाता चालू रखने का विकल्प होगा, यानी कि 60 साल के बाद भी कोई भी राज्य कर्मचारी अपना जीपीएफ का खाता जो वर्तमान में रनिंग में है उसे वो चालू रख सकता है।
उसके बाद में सेवानिवृत्ति के पश्चात खाता बंद होने की स्थिति में खाता पुनर्जीवित किया जा सकेगा। मान लीजिए कोई कर्मचारी इससे पूर्व आज से दो महीने या चार महीने पूर्व सेवानिवृत्त हो गया है और उनका खाता बंद हो गया है तो उन्हों, उनको पुनर्जीवित किया जा सकेगा। पेंशनर प्राप्त सकल मासिक पेंशन राशि में से अधिकतम एक बटे तीन सीमा तक जीपीएफ में कटौती करवा सकता है। अधिकतम जितनी राशि सकल रूप में पेंशन रूप में मिलती है उसका एक बटे तीन भाग है वो जीपीएफ खाते में जमा करवा सकता है कटौती के रूप में। जमा राशि या अर्जित ब्याज पर केंद्र या राज्य सरकार द्वारा निर्धारित कर यदि कोई हो के भुगतान का उत्तरदायित्व संबंधित खाता धारक को होगा। यानी कि अगर आप जीपीएफ में ज़्यादा कटौती करवाते हैं और इसमें जो आ, किसी प्रकार का टैक्स लगेगा वो सरकार को भुगतान करने की जिम्मेदारी संबंधित खाता धारक की होगी और ये सुविधा है वो पारिवारिक पेंशनर्स को प्राप्त नहीं होगी। ये मूलतः जो सरकारी कर्मचारी सेवानिवृत्त होने के बाद में पेंशनर्स है, मूलतः पेंशनर्स है, उन्हीं को इसका लाभ दिया जा सकता है। तो इस प्रकार से ये एक महत्वपूर्ण निर्णय है जिसके माध्यम से कोई भी पेंशनर्स अपना जीपीएफ खाता चालू रख सकता है, जिस पर सरकार एक निश्चित ब्याज देगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।